हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
शासन सचिव ने मीटिंग में अधिकारियों को लगाई फटकार। इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट स्कीम लक्ष्य के अनुरूप नहीं किया लोन वितरित। राजस्थान स्वायत्त शासन विभाग के शासन सचिव डॉक्टर जोगाराम जागिड़ बाड़मेर पहुंचे। कलेक्ट्रेट कॉन्फ्रेंसिंग हॉल में जिले के अधिकारियों के साथ मीटिंग ली। मीटिंग में इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट स्कीम में लक्ष्य के अनुरूप कार्य नहीं करने पर अधिकारियों को फटकार लगाई। स्कीम का अधिक से अधिक लोगों को लाभ पहुंचाने के निर्देश दिए हैं। डॉक्टर जोगाराम ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि सीएम ने बजट में महानरेगा योजना के अंतर्गत शहरी क्षेत्र में रोजगार देने की घोषणा की थी। इसको लेकर प्लान तैयार कर लिया गया है, जल्द ही लॉन्च की जाएगी। दरअसल राज्य में शहरी इलाके में चल रही स्कीम पर जिला कलेक्टर के साथ अधिकारियों के साथ मीटिंग कर फीडबैक लिया। साथ ही शहरी इलाके में मनरेगा के तहत लोगों को रोजगार देने को लेकर भी मीटिंग में चर्चा की गई। मीटिंग में इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट स्कीम का लक्ष्य के अनुरूप लोगों को फायदा नहीं पहुंचाने पर नगर परिषद के अधिकारियों को फटकार लगाई। नगर परिषद बाड़मेर व बालोतरा के आयुक्त को इस स्कीम का अधिक से अधिक लोगों को फायदा पहुंचाने का निर्देश दिए। बाड़मेर नगर परिषद में 3000 लोगों को रूम उपलब्ध करवाने का टारगेट था, इसमें 144 लोगों को ही इसका फायदा मिल पाया। वहीं बालोतरा में 61 लोगों को स्कीम का लाभ मिला है। मीटिंग में जिला कलेक्टर लोकबंधु, नगर परिषद बाड़मेर आयुक्त दिलीप पुनिया, बालोतरा आयुक्त सहित अधिकारी मौजूद रहे। डॉक्टर जोगाराम जांगिड़ ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि सीएम अशोक गहलोत के बजट घोषणाओं को लेकर मीटिंग में चर्चा की गई है। शहरी इलाकों में साफ सफाई कॉम्प्लेक्स को लेकर चर्चा की गई और जहां जैसी ज़रूरत हो वहां पर नए सुलभ कॉम्प्लेक्स खोलने के निर्देश दिए हैं। सीएम ने बजट में शहरी इलाकों में महानरेगा योजना के तहत ही लोगों को रोजगार देने के लिए शहरी रोजगार गारंटी स्कीम की घोषणा की है। इसको लेकर ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया है, जल्दी ये स्कीम शुरू होने वाली है। इससे शहरी क्षेत्र में गरीब व्यक्ति को रोजगार मिल पाएगा। इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट स्कीम के तहत 50,000 रुपये ब्याज रहित लोन दिया जाता है, लेकिन कुछ नगर परिषद में इसका बैंकों द्वारा वितरण सही तरीके से नहीं किया गया है। स्टेट लेवल पर रिव्यू किया है। आज बाड़मेर में इसको रिव्यू कर कहा कि बैंकों से रिव्यू करके लोन वितरण किया जाएगा। इसके बावजूद वितरण नहीं किया गया तो नियम अनुसार कार्रवाई की जाएगी। जागरूक टीवी की बाड़मेर से ठाकुर राम मेघवाल की रिपोर्ट।